पतेपुर विधानसबा सीट से भी कॉंग्रेस की जीत हो चुकी है बड़ी और एम खबर आपको बता रहे हैं कॉंग्रेस के भवानी सिंग पठानिया जीत चुकी है हिमाचल में हालगी में मंडी सीट पर जीत हासिल की लोगसबा सीट पर और अब यहाँ पर बीजेपी प्रत्याशी को 5789 मतों से हरा दिया है कॉंग्रेस प्रत्याशी ने दो सीट पर अभी भी कॉंग्रेस आगे चल रही है आपको बड़ी और एम खबर बता रहे हैं बीजेपी के लिए ये वाकई बहुत दुर्भागेपूर्ण खबर है क्योंकि तीन विदान सबा सीट पर उक्षिनाब हुए थे जिसमें से एक विदान सबा सीट पर कॉंग्रेस जीत चुकी है और बीजेपी को बड़ा छटका लग चुका है लोग सबा सीट पर भी बीजेपी को जटका कॉंग्रेस जीती है इमाचल के फतेपुल में विदानसभा सीट जो है वहां से कॉंग्रेस ने जीत हासिल कर ली है बड़ी और आएम ख़बर आपके टीवी स्क्रिंट पर बता रहे हैं आपको हमारे साथ बीजेपी की प्रवक्ता सोलन के साथ भी मौदूद है साल के 300 पैसट दिन 24 घंते और 7 दिन हर हालात, वाक्यात की, हर ख़बर की, हर दस्तक को देखने के लिए एनवी न्यूज के यूट्यूब चैनल को करें सब्सक्राइब और फेस्बुक पेज को करें फॉलो उठाइए रिमोर और जुड़िये एनवी न्यूज के साथ टाटास्काय चैनल नूमबर 1927 और एर्टेल चैनल नूमबर 356 पर अब एनवी न्यूज जी ओटी, मोबी अप, एर्टेल एक्स्ट्रीम ओटी, इंस्टाग्राम, ट्विटर, गूगल प्ले और एप स्टोर पर भी अवेलेबल है A&B News, आपके बुलन दावाज, आपके बाद